नमस्कार, मैं हूं अमित तिवारी और आप सभी का जी राजस्थान के डिजिटल प्लेटफॉर्म पर स्वागत है। आज हम बात करने वाले हैं H3N2 virus के बारे में। H3N2 virus से मौतों की संख्या बढ़ने से सरकार अलर्ट मोड पर आ गई है। वह इसके केसेस की लगातार मॉनिटरिंग कर रही है। बताया जा रहा है कि H3N2 से अब तक छह लोगों की मौत हो चुकी है। हालांकि दो मौतों की ही पुष्टि हो पाई है। एक्सपर्ट्स ने खुद से इलाज न करने की दी है सलाह। फोर्टिस अस्पताल में इंटरनल मेडिसिन के डॉक्टर विशाल गुप्ता का कहना है कि यह इन्फ्लुएंजा प्रदूषण एकत्र करने वाले कारकों के कारण भी फैल रहा है। ज्यादातर लोग मास्क नहीं पहन रहे हैं। लोग इन्फ्लुएंजा के लक्षण मिलने पर खुद से दवाई ले रहे हैं। इससे ब्रोंकाइटिस जैसे मामले सामने आ रहे हैं। खांसी, गले में संक्रमण है इसके लक्षण। इस वायरस से बचाव के लिए icmr ने एडवाइजरी जारी की है। डॉक्टर्स के मुताबिक इन्फ्लुएंजा के अधिकतर मरीजों में एक जैसे लक्षण हैं, जैसे खांसी, गले में संक्रमण, शरीर में दर्द, नाक से पानी आना। एम्स के पूर्व डायरेक्टर डॉक्टर रणदीप गुलेरिया ने कहा कि H3N2 एक प्रकार का influenza वायरस है जिसके मरीज हर साल इस समय सामने आते हैं। यह ऐसा वायरस है जो समय के साथ म्यूटेट होता है। कोविड की तरफ फैलता है यह influenza वायरस। डॉक्टर गुलेरिया का कहना है कि यह influenza वायरस ड्रॉपलेट के जरिए कोविड की तरह ही फैलता है। केवल उन लोगों को सावधान रहने की जरूरत है जिन्हें पहले से ये बीमारी है। एहतियात के तौर पर मास्क पहने, बार-बार हाथ धोएं, फिजिकल डिस्टेंसिंग रखें। हालांकि इससे बचाव के लिए वैक्सीन भी उपलब्ध है। ये वायरस ऊपरी रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट को करता है प्रभावित। एम्स के मेडिसिन डिपार्टमेंट के प्रोफेसर पीयूष रंजन ने बताया कि H3N2 ऊपरी रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट को प्रभावित करता है, जैसे बुखार, खांसी, सर्दी, गले, नाक और आंखों में जलन का लंबे समय तक बने रहना। इम्यूनिटी बनाए रखने की दी जा रही है सलाह। डॉक्टर विशाल गुप्ता का कहना है कि लोगों को अपनी प्रतिरोधक क्षमता बनाए रखनी चाहिए और भीड़ भाड़ वाली जगहों पर खुद को हाइड्रेटेड रखने के अलावा मास्क लगाना चाहिए। उन्होंने कहा कि मरीज को ठंडे पानी, आइसक्रीम, कोल्ड ड्रिंक या तेलिया भोजन के इस्तेमाल से बचना चाहिए। लोगों को विटामिन सी और जिंक का सेवन करना चाहिए। उन्होंने कहा कि हर साल इन्फ्लुएंजा का टीका लेने से भी इसके प्रकोप को रोका जा सकता है। तो आज के लिए बस इतना ही। और खबरों के लिए जुड़े रहिए Zee Rajasthan के साथ।